Hello everyone, welcome back to our channel. मैं हूं SAURABH DAHIVADKAR, आपका मैथमेटिकल एंड मोटिवेशनल मेंटर। आज वापस कुछ नया टॉपिक, नया सब्जेक्ट, नया वीडियो और नए नए सेशंस के साथ आपके सामने पहुंचा हूं। सब्जेक्ट का नाम है BASIC ELECTRICAL AND ELECTRONICS, जिसका बेसब्री से काफी लोगों को इंतजार था। ENGINEERING MATHS 1 जो फर्स्ट ईयर फर्स्ट सेमेस्टर का है, उसका ऑलरेडी लेक्चर्स हम लोग ने 2 वीक पहले स्टार्ट कर दिया है अपने चैनल के ऊपर। हर दिन लाइव लेक्चर्स होता है अपने चैनल के ऊपर, तो ज़रूर अटेंड करना है। और उसके साथ साथ मैंने आज शुरू किया है BASIC ELECTRICAL AND ELECTRONICS, जिसको हम लोग BEE कहते हैं। कुछ यूनिवर्सिटीज़ में उसको BASIC ELECTRICAL ENGINEERING कहते हैं, BASIC ELECTRONICS ENGINEERING कहते हैं, लेकिन मैंने दोनों को इंक्लूड करके सब्जेक्ट का नाम दे दिया है BASIC ELECTRICAL AND ELECTRONICS। आपकी यूनिवर्सिटी कोई भी होने दो, आपकी ब्रांच कोई भी होने दो, आपका कॉलेज कोई भी होने दो, यहाँ पे आप फोड़ोगे, यहाँ पे आप बिल्कुल फोड़ोगे और मचाओगे, क्योंकि ये जो सेशंस होने वाले हैं ये सारे यूनिवर्सिटी के लिए। आप देख सकते हो ऑल यूनिवर्सिटीज ऑल ब्रांचेस के लिए ये सारे सेशंस होने वाले हैं। आज रहेगा इंट्रोडक्शन सेशन, सेशन नंबर 1 है, तो चलिए शुरू करते हैं। लेकिन आगे जाने से पहले मैं सभी बच्चों को गुजारिश करना चाहता हूं, यार अपने इस सेशंस को लाइक ज़रूर करते रहना, क्योंकि आपका एक एक लाइक मेरे लिए और मेरी पूरी टीम के लिए बहुत ज़्यादा मायने रखता है यार। वही एनर्जी लेके हम लोग आपके सामने पहुंचते हैं, क्योंकि आप जब लाइक ठोकते हो ना, हमें मोटिवेशन मिलता है, और वही एनर्जी आपके सामने पेश करता हूँ जनाब, राइट। एंड शेयर करना ना भूलिए, बिकॉज शेयरिंग इज केयरिंग। यार आपका एक एक शेयर है ना अपने फ्रेंड्स को बचा रहा है, केटी लगने से है ना, फेल होने से बचा रहा है, क्योंकि हर एक वीडियो में आपको यहाँ पे ज्ञान मिलता है बाबा जी, राइट। एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए, अगर सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो तो सबसे बड़ा गुनाह कर रहे हो जनाब, क्योंकि यार सब्सक्राइब करोगे, बेल आइकन ऑल नोटिफिकेशन पे प्रेस कर दोगे, तो जब भी जब ये बाबा जी लाइव आ जाएंगे, जब भी जब ये वीडियो अपलोड होगा, पहले बाबा जी की तरफ से, मेरी तरफ से आपको पहला इनविटेशन मिल जाएगा, राइट। एंड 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 बच्चों, you can follow us, you can follow us on the Instagram, Facebook, Twitter, and as well as we have an WhatsApp group. We have an WhatsApp group बच्चों, right? Yes, yes, we have an WhatsApp group. We have an WhatsApp group as well as, as well as we have an Telegram channel as well, है ना, अपना टेलीग्राम चैनल भी है, तो फटाफट से ये चैनल को भी ज्वाइन करना है। और कहाँ पे आपको इसका लिंक मिलेगा, तो लिंक नीचे गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको ज़रूर मिल जाएगा जनाब, राइट। तो फटाफट से फटाफट से दोनों लिंक पे क्लिक करिए और अपने WhatsApp group and Telegram group को ज़रूर ज्वाइन करना है आपको, राइट, ताकि डेली अपडेट आपको मिल जावे, हर एक लिंक आप तक ज़रूर पहुँच जावे, राइट जी। चलिए चलिए आगे बढ़ते। आज मैं सबसे पहले आपको कहना चाहता हूँ what is BEE, क्योंकि ये जो सब्जेक्ट है ना, सबसे पहले आप इसी ENGINEERING फील्ड में देखने वाले हो जनाब, क्योंकि इसके पहले तो ऐसा स्पेशलाइज्ड सब्जेक्ट तो था नहीं आपके लिए। तो what is BEE, basic electrical and electronics. जनाब नाम बिल्कुल बेसिक है, लेकिन पूरा इलेक्ट्रॉनिक्स इलेक्ट्रिकल के रिलेटेड आप सब कुछ यहाँ पे पढ़ने वाले हो, राइट। जो सबसे ज़्यादा कॉमन टॉपिक्स है मैं पहले उनके बारे में बात करना चाहता हूँ, जो सभी यूनिवर्सिटीज़ के लिए कॉमन है। तो पहला टॉपिक अपना यहाँ पे रहेगा जो सबसे इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, रिव्यू। आप कहोगे सर इसका मतलब क्या है? रिव्यू का मतलब होता है रिवीजन, है ना, रिवीजन। जनाब जनाब जो ट्वेल्थ स्टैंडर्ड, ट्वेल्थ का जो फिजिक्स टू था आपका, है ना, फिजिक्स का पार्ट टू था, जिसको हम लोग इलेक्ट्रॉनिक सेक्शन कहते हैं, जिसमें आपने पढ़ा रहेगा electrostatics, right, current electricity, magnetic effect of electric current, magnetism, इसके बाद electromagnetic induction, AC circuits, semiconductor, ये जो भी टॉपिक्स आपने पढ़ा है, ये सभी टॉपिक का ज्ञान आपको होना चाहिए, तब जाके ये BEE का ज्ञान आपको मिल जाएगा, राइट। बाबा पूरी कोशिश करेगा कि ये रिवीजन जो है वो पूरी ताकत के साथ आपका लिया जाए, क्योंकि पहले दो तीन सेशन बिल्कुल मैं यहाँ पे रिवाइज करने वाला हूँ कि करंट इलेक्ट्रिसिटी के न्यूमेरिकल्स क्या थे, what is electrostatics, what is magnetic effect of electric current, ये सब कुछ आपको इसी चैनल पे मिलेगा जनाब, और वो भी बिल्कुल फ्री, हाँ बिल्कुल फ्री। बाबा जी, ये बाबा जी आपसे कभी पैसा नहीं मांगेगा, क्योंकि बाबा जी का विजन, मिशन और गोल बिल्कुल क्लियर है, बिल्कुल सॉर्टेड है। बाबा जी को इंडिया में घटिया इंजीनियर्स नहीं चाहिए। कम ऑन, एक बार वापस, घटिया इंजीनियर्स नहीं चाहिए। बाबा जी को ताकतवर इंजीनियर्स चाहिए जो अपने इसरो को, डीआरडीओ को और अपने इंडियन रिसर्च को आगे बढ़ाएगा, अपने इंडियन रिसर्च को आगे बढ़ाएगा। ज़्यादा से ज़्यादा इंजीनियर्स अपने इंडिया के रिसर्च फील्ड को आगे लेके जाए, ताकि इंडिया का नाम ज़रूर रोशन होना चाहिए जनाब, राइट। तो यही कोशिश है, पूरे सेमेस्टर में आपसे एक रुपया नहीं मांगने वाला हूं जनाब, याद रखना। तो चैनल को बिल्कुल छोड़ना नहीं है, उतना ही मैं आपसे बिल्कुल यहाँ पे मांग रहा हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब करना है और हर दिन वीडियोस को देखना है, आपका टाइम इन्वेस्ट करना है यहाँ पे, राइट। मैं बिल्कुल कोशिश करूंगा आपका टाइम इन्वेस्ट अगर आप कर रहे हो ना तो मेरी तरफ से टाइम वेस्ट कभी नहीं होगा। Come on, invest waste, right जी। चलिए आगे बढ़ते हैं। सेकंड टॉपिक जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, that is DC circuits. ये बहुत ही ज़्यादा एंड बहुत ही बड़ा टॉपिक है, बड़ा इन शॉर्ट लेंदी है, काफ़ी सारे प्रोसीजर्स है इसके अंदर, तो ये अपने को पढ़ने पड़ेंगे। तो इसके अंदर सबसे पहले आने वाला है ओम्स लॉ, जो सबका बाप है।
वही को नापना है जनाब, वही है अपना ओम्स लॉ। सबको पता है V is equal to I R, लेकिन इस छोटे से इक्वेशन में, इस छोटे से पैकेट के अंदर कितना बड़ा धमाका छुपा हुआ है ये आपको नहीं पता। जब चैप्टर शुरू करूंगा मैं ज़रूर बताने वाला हूं आपको, राइट। तो ओम्स लॉ सबसे पहले पढ़ना है, उसके बाद आपको पढ़ना है KVL, that is Kirchhoff's voltage law, Kirchhoff's current law. बहुत ही ज़्यादा हद तक इंपॉर्टेंट, क्योंकि 90% चैप्टर, 90% मॉड्यूल जो है ये डीसी सर्किट पूरा इसी के ऊपर निर्भर है। Are you getting my point? चलिए थर्ड जो आपको पढ़ना है that is AC circuits, that is alternating current circuits, right. AC circuits में आपने ये ईएमआई वाला पार्ट पढ़ना है, that is electromagnetic induction. आपने पढ़ा रहेगा रजिस्टर, है ना, RL circuit, resistor inductor circuit, RC circuit, RLC circuit, ये सारे जो भी कॉम्बिनेशंस है ना ये आपको इसी के अंदर पढ़ना है। उसके साथ साथ आपको पढ़ना है RMS value, that is root mean square value of voltage of current, ये सब कुछ आपको पढ़ना है, right. After that you have to study about semiconductors. ये थोड़ा थियोरेटिकल टॉपिक है, ट्वेल्थ में भी आपने इसको देखा है, उसके आगे का पार्ट अभी आने वाला है, ओके। चलिए छोड़ के जाइएगा नहीं, क्योंकि हर एक सेमेस्टर, हर एक यहाँ पे यूनिवर्सिटी का सिलेबस मैं आपको आपके स्क्रीन के ऊपर इसी सेशन में दिखाने वाला हूँ, ताकि ये जो भी टॉपिक्स मैंने कहे ना ये आपके दिमाग में पल्ले पड़ने चाहिए। And the last but not least जो आपको एग्जाम में पास करवाएगा वो है अपना ट्रांसफॉर्मर। वो है अपना ट्रांसफॉर्मर, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। इसके ऊपर थियरी भी आता है, इसके ऊपर न्यूमेरिकल भी आता है, इसके ऊपर डेरिवेशंस भी आते हैं, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है, राइट। तो ये पांच मॉड्यूल्स है, इसको हम लोग जल्द से जल्द ख़त्म करने का कोशिश करेंगे रिवीजन को। उसके बाद हर एक मॉड्यूल को काफ़ी टाइम जाएगा। आपके पास साइंटिफिक कैलकुलेटर होना बहुत ज़रूरी है। कोई भी बंदा गाउटीगिरी यहाँ पे नहीं करेगा, लॉग टेबल लेके नहीं बैठेगा। कम ऑन, एक बार वापस, लॉग टेबल लेके नहीं बैठना है। मुझे साइंटिफिक कैलकुलेटर ही चाहिए किसी भी हाल में सबके पास। और किसी के पास नहीं है ना साइंटिफिक कैलकुलेटर तो यार खरीद लो, अपने सीनियर्स के पास रहेगा उससे ले लो, लेकिन उसको यूज़ कैसे करना है वो अपने चैनल के ऊपर देख लो, राइट। कल संडे है, उसका सेशन ज़रूर होने वाला है। जो ये वीडियोस को बाद में देख रहे हैं उनको गुजारिश करूंगा अपने चैनल के ऊपर प्लेलिस्ट है BASIC ELECTRICAL AND ELECTRONICS की, उसमें जाइए, how to use scientific calculator, thumbnail दिखेगा, क्लिक करो, खुश हो जाओ। कम ऑन, क्लिक करो, खुश हो जाओ। चलिए अब देखते हैं सिलेबस, यूनिवर्सिटी वाइज सिलेबस कैसे होने वाला है अपना, राइट। MUMBAI UNIVERSITY का सिलेबस क्या है, PUNE UNIVERSITY का क्या है, नॉर्थ महाराष्ट्र का क्या है, NAGPUR UNIVERSITY का क्या है, सबका सिलेबस यहाँ पे मैं दिखाने वाला हूँ, राइट।
चलिए तो फिर बढ़ते हैं अपने सिलेबस की ओर। होपफुली आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा MUMBAI UNIVERSITY का syllabus, BASIC ELECTRICAL AND ELECTRONICS। इसको थोड़ा मैं जूम कर देता हूँ ताकि आपको दिखने में कोई दिक्कत ना हो, राइट। थियरी है चार पॉइंटर्स, मतलब चार ग्रेड्स आपको असाइन किए जाएँगे। प्रैक्टिकल एंड टर्म वर्क के लिए एक ग्रेड असाइन किया जाएगा, राइट। यहाँ पे एग्जामिनेशन स्कीम क्या है, 80 मार्क्स का आपका होगा थियरी पेपर, ध्यान से सुनना, 80 मार्क्स का होगा थियरी पेपर। टर्म वर्क जो आप असाइनमेंट्स लिखते हो उसका 25 मार्क्स मिलेगा, ओरल का 25 मार्क्स मिलेगा। Are you getting my point? And उसके साथ साथ बड़ा धमाका है, बड़ा धमाका है, ध्यान से सुनिए। उसके साथ साथ 20 मार्क का इंटरनल एग्जाम होता है जिसको हम लोग यूनिट टेस्ट कहते हैं, है ना। ये MUMBAI UNIVERSITY का पैटर्न है जिसको हम लोग यूनिट टेस्ट कहते हैं, जो बेसिकली अपन स्कूल में नज़रअंदाज करते, अभी कॉलेज में उसको नज़रअंदाज नहीं करके चलेगा, क्योंकि 20 मार्क के यूनिट टेस्ट में आपको पास होना ही पड़ता है, अदरवाइज इंटरनल केटी लग जाती है। Are you getting my point? ये बिल्कुल नज़रअंदाज नहीं करना है, इंटरनल केटी बहुत गंदी चीज़ होती है, इसको कभी नहीं लगने देना है, राइट। तो चलिए सिलेबस को थोड़ा फॉर यहाँ पे डिफाइन करते हैं। प्री रिक्वेस्ट मतलब क्या है यहाँ पे, रिवीजन, है ना। यहाँ पे मैंने कह दिया था कि यार इसके ऊपर अपने को पूरा पूरा रिवाइज करना पड़ेगा। What is Faraday's law, what is Gauss theorem, what is hysteresis, what is eddy current, ये सब कुछ आपको यहाँ पे देखने मिलेगा। Okay, no questions to be asked in the theory paper and pre request, इसके ऊपर कोई क्वेश्चन नहीं पूछेगा, राइट। अब सबसे important that is DC circuits, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। आप अगर देखोगे 20 आवर्स का इसका वेटेज है, समझ रहे हो, 20 आवर्स बच्चों, इट्स नॉट अ जोक, 20 घंटा मतलब सोचिए क्या क्या पढ़ना है इसके अंदर। Kirchhoff's law, ideal and practical voltage, ये अपने को सबसे पहले पढ़ना है, आप यहाँ पे देख सकते हो। उसके बाद MESH ANALYSIS and NODAL ANALYSIS, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कंपलसरी क्वेश्चन आता है MUMBAI UNIVERSITY के पेपर में, right. After that STAR DELTA TRASFORMATION and SUPERPOSITION THEOREM, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट। स्टार डेल्टा के ऊपर 5 मार्क का क्वेश्चन आता है। SUPERPOSITION, NODAL ANALYSIS, Thevenin's, Norton's, maximum power transfer theorem, ये सारे के सारे थियरम है। थियरम आ गया मतलब दिमाग में अपने आता है कि सर प्रूफ करना है क्या? नहीं जनाब, प्रूफ नहीं करना है। इसका एक टेक्निक होता है, उसके ऊपर न्यूमेरिक, न्यूमेरिकल्स होते हैं, उसको सॉल्व करना है। Are you getting my point? तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर रहेगा, सब कुछ मैं आपसे करवा के लूँगा। सिर्फ चैनल के साथ आपको क्या रहना है, बने रहना है, टिके रहना है, बिल्कुल पकड़ के रहना है, राइट। चलिए सेकंड चैप्टर क्या है, दैट इज AC CIRCUITS. इसमें मैंने जैसे कहा RMS एंड एवरेज वैल्यू अपने को सबसे पहले इंपॉर्टेंट है, इसको निकालना पड़ेगा। उसके बाद फॉर्म फैक्टर, क्रीस्ट फैक्टर, ये सब कुछ छोटे-छोटे फॉर्मूले है, वैल्यू सब्सटीट्यूट करो, आंसर निकालो।
Without calci it won't be possible. मैं पहले ही कह रहा हूँ, without scientific calci it won't be possible. Okay, जैसे मैंने कहा था R L, R C and R L C series parallel circuit बहुत इंपॉर्टेंट, उसके साथ साथ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसमें होने वाला है that is phasor diagram. एक फेजर डायग्राम आठ मार्क के लिए या पाँच मार्क के लिए निकालने को कंपलसरी आता है। सारे फेजर डायग्राम अपने चैनल के ऊपर सीखने मिलेगा, राइट। चलिए थ्री फेज सर्किट, इसका मैंने जिक्र नहीं किया था क्योंकि ये three phase circuit specially Mumbai university के लिए है। काफ़ी छोटा टॉपिक, काफ़ी प्यार होता हो जाता है बच्चे लोग को इससे, क्योंकि यार न्यूमेरिकल जो है ना बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड है, बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड। क्वेश्चन देखा, फॉर्मुलेस पता है, सब्सटीट्यूट करो, इतना ही है इसके अंदर। सब कुछ डिटेल में बताऊंगा जैसे जैसे अपने सेशंस आगे बढ़ेंगे। SINGLE PHASE TRANSFORMER जो मैंने कहा कंपलसरी क्वेश्चंस इसके अंदर आता है, working principle, EMF equation, ideal and practical transformer, इसके ऊपर थियोरेटिकल क्वेश्चन आना बनता है जनाब, राइट। उसके अंदर आता है ओसी एंड एससी टेस्ट, जनाब आठ मार्क का कंपलसरी क्वेश्चन है, लिख के लो मेरे से, लिख के लो बॉन्ड पेपर के ऊपर ओसी एंड एससी टेस्ट के ऊपर क्वेश्चन आना ही आना है, राइट। आफ्टर that electronics, इसके अंदर नो न्यूमेरिकल्स उन्होंने क्लियर मेंशन किया है, it means that it is a completely theoretical topic. इसके अंदर अपने को पढ़ना है जो बेसिकली पूछा जाता है that is half wave and full wave transformer, जो अपन ने ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में भी पढ़ा था, इसको अपने को और आगे बढ़ाना है, राइट। उसके बाद इसके सर्किट डायग्राम होते हैं CE, CB and CC, that is collector emitter, collector base and collector collector. ये जो भी कॉन्फ़िगरेशंस है उसके कॉन्फ़िगरेशन को पढ़ना है, उनके बेसिकली सर्किट डायग्राम होते हैं, उनको निकालना पड़ता है, राइट। तो ये ओवरऑल MUMBAI UNIVERSITY का सिलेबस। मेरी सेकेंड यूनिवर्सिटी होने जा रही है PUNE UNIVERSITY, Savitribai Phule PUNE UNIVERSITY, right. उसका सिलेबस ये रहा आपके सामने। अ, पेपर रहने वाला है पचास मार्क का, दो घंटे का। ऑनलाइन पेपर रहेगा पचास मार्क का, राइट। ऑफलाइन रहेगा पचास मार्क, ऑनलाइन रहेगा पचास मार्क। टर्म वर्क जो रहेगा वो ट्वेंटी फाइव मार्क्स का रहेगा। ये जो पर्टिकुलर ईयर है कोरोना के बाद, उसके बाद उनका एग्जामिनेशन पैटर्न ज़रूर चेंज हो सकता है, हो सकता है, होगा ऐसे बिल्कुल भी नहीं, हो सकता है, लेकिन सिलेबस तो यही रहना है जनाब, राइट। तो पहले क्या करना है, that is an elementary concepts. जैसे मैंने कहा कि रेजिस्टेंस क्या है, what is resistance temperature coefficient, ये सब कुछ क्या होता है ये अपने को यहाँ पे देखना है, राइट। उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट that is electromagnetism. ये पूरा टॉपिक अगर आप अच्छे से ऑब्जर्व करोगे बच्चों, ये पूरा टॉपिक अच्छे से ऑब्जर्व करोगे ना, तो आपको यहाँ पे देखने मिलेगा magnetic effect of electric current, right. ये बहुत इंपॉर्टेंट, जैसे मैंने कहा ये ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में हम लोग ने पढ़ा है, okay. Simple series and parallel magnetic circuit यहाँ पे देखने मिलेगा आपको, राइट। ये हम लोग को पढ़ना है। फ्लक्स क्या है, फ्लक्स डेंसिटी क्या है, परमिएबिलिटी क्या है, परमिटिविटी क्या है, ये सब कुछ अपने को इसी के अंदर देखना है। उसके साथ साथ Faraday's law of electromagnetic induction, इसके ऊपर क्वेश्चन जरूर आता है एग्जाम में, इसको नज़रअंदाज नहीं करेंगे हम लोग, राइट। SINGLE PHASE TRANSFORMER जो MUMBAI UNIVERSITY में भी आपने देखा था, सेम है, वर्किंग प्रिंसिपल, ईएमएफ इक्वेशन सब कुछ सेम, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, वही सेम क्वेश्चंस इसमें आने वाले हैं, राइट। पैटर्न थोड़ा बहुत चेंज रहेगा लेकिन क्वेश्चन की तादाद वही रहेगी। एसी फंडामेंटल जैसे मैंने कहा, आरएमएस वैल्यू, पीक वैल्यू, ये सब आपको यहाँ पे देखने मिलेगा। Phase diagram, phase difference, lagging leading वाला कॉन्सेप्ट इसमें बहुत इंपॉर्टेंट, राइट। एंड जैसे मैंने कहा RL and RC circuits, AC circuits के बारे में हम लोग को इसके अंदर पढ़ना है, राइट। उसके बाद single phase AC circuits and polyphase AC circuits, देखो मैंने कहा था RL, RC and RLC circuits इसमें पढ़ना है। पॉलीफेज मतलब थ्री फेज, ओके। इसके अंदर थ्री फेज जो MUMBAI UNIVERSITY के लिए है वही सेम अपने PUNE UNIVERSITY के लिए भी है, ओके। एंड सिर्फ डिफरेंस क्या है पता है, DC circuits MUMBAI UNIVERSITY में पहला मॉड्यूल था, इधर सिक्स्थ मॉड्यूल है, बाकी फ़र्क कुछ भी नहीं है। यूनिवर्सिटी में क्वेश्चन तो सबके ऊपर आने ही वाला है, राइट। तो देखिए पूरा DC circuits वही भरा पड़ा है, किरचॉफ्स लॉज अपने को पढ़ना है, right. Network using series parallel analysis, star delta conversion, superposition, Thevenin's, Norton, nodal, ये सब कुछ तो मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है, राइट। तो ये पूरा का पूरा PUNE UNIVERSITY का सिलेबस है, सब कुछ अपने चैनल के ऊपर ज़रूर होगा, राइट। नेक्स्ट चला मित्रांनो, नागपुर यूनिवर्सिटी बद्दल बोलूया, NAGPUR UNIVERSITY के बारे में बात करेंगे, राइट। यहाँ पे सेम है, अ, पूरा सिलेबस तो वही है, इलेक्ट्रिकल सर्किट्स है, ईएमएफ के बारे में, पोटेंशियल डिफरेंस, करंट, एनर्जी के बारे में, ये सब कुछ अपना बेसिक कॉन्सेप्ट्स इसके बारे में हम लोग को पढ़ना है। जैसे मैंने कहा था किरचॉफ्स, केवीएल, केसीएल है ना, स्टार डेल्टा कन्वर्जन, ये अपने को सेशन नंबर 4-5 में ही पढ़ने को मिलेगा, तो तब तक आप बिल्कुल अपने चैनल के साथ बने रहिए, राइट। STAR DELTA TRASFORMATION बहुत भारी भरकम, यहाँ पे मैं आपका बेस क्लियर कर दूंगा, टेंशन मत लो, राइट। उसके बाद सेकेंड मॉड्यूल है मैग्नेटिक सर्किट्स। जैसे मैंने कहा था magnetic effect of electric current जैसा ही ये पूरा चैप्टर है, that is magnetic flux, what is flux, what is flux density, flux intensity, what is reluctance, permanence, ये सब कुछ आपको इसके अंदर देखने मिलेगा, राइट। ये बी एच कर्व वगैरह ये पूरा का पूरा थियोरेटिकल पार्ट है, इसके ऊपर क्वेश्चन हमेशा से आता है NAGPUR UNIVERSITY के अंदर, राइट। AC CIRCUITS वापस पूरा का पूरा पैकेज, पूरा वही टॉपिक, वही सब कुछ, सब टॉपिक्स, स्टार डेल्टा इसके अंदर आएगा, राइट, आरसी, आरएलसी, ये सब कुछ इसके अंदर आने वाला है। सब कुछ आपको इस बाबा जी की तरफ से बिल्कुल फ्री में मिलने वाला है। सिर्फ आपका नोटबुक और पेन और कैलसी लेके आपको बाबा जी के प्रवचन में बैठ जाना है, right. Next one is SINGLE PHASE TRANSFORMER, वापस वही ओसीएससी टेस्ट, देखो यहाँ पे भी आ गई कंपलसरी क्वेश्चन, NAGPUR UNIVERSITY बच्चों के लिए भी वही होने वाला है।
राइट। ईएमएफ इक्वेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थियोरेटिकल पार्ट, राइट, ये करना है आपको, राइट। तो NAGPUR UNIVERSITY के लिए चार मॉड्यूल ही है, लेकिन बड़े-बड़े हैं, नज़रअंदाज बिल्कुल नहीं करोगे और ये बाबा ही नहीं होने देगा नज़रअंदाज से, right. Next one, North Maharashtra University, this is the final university जिसके बारे में मैं ये इंट्रोडक्शन सेशन में बता रहा हूँ, राइट। तो चलिए बच्चों, अगर आप कोई दूसरे यूनिवर्सिटी से हो ना तो मुझे बिल्कुल कमेंट बॉक्स में बता देना, ताकि मैं आपके यूनिवर्सिटी के लिए भी बिल्कुल लेक्चर्स कंडक्ट कर सकूँ, क्योंकि बाबा जी का मिशन और विजन और गोल एक ही है, घटिया इंजीनियर्स नहीं चाहिए, राइट जी। चलिए बढ़ेंगे आगे, बढ़ेंगे आगे, कदम कदम बढ़ाए जा, नॉर्थ महाराष्ट्र यूनिवर्सिटी को बताते जा। चलिए वापस है DC CIRCUITS, मतलब वापस किरचॉफ्स लॉ, ओम्स लॉ, ये सब कुछ तो यहाँ पे आएगा। देखिए वापस स्टार डेल्टा आ गया यहाँ पे, पूरा स्टार डेल्टा कॉन्वर्जन मैंने जैसे कहा थर्ड फोर्थ सेशन में आपको उसको देखने मिलेगा। Superposition, Thevenin's, Norton's, nodal, maximum power transfer, सब कुछ इसके अंदर आपको दिखाई दे रहा है, राइट। सेकेंड मॉड्यूल वापस वही सेम सिनारियो, AC CIRCUITS पूरा वही। थर्ड मॉड्यूल जो है SEMICONDUCTORS के बारे में है, ये पूरा का पूरा थियोरेटिकल पार्ट रहेगा। इसके अंदर नॉर्थ महाराष्ट्र यूनिवर्सिटी के लिए बीजेटी और एफईटी ये स्पेसिफाइड मॉड्यूल्स दिए गए हैं। इसके ऊपर देखिए bipolar junction transistor, BJT and FET is field effect transistor, इसके बारे में आपको पढ़ना पड़ेगा बिकॉज इसके ऊपर न्यूमेरिकल्स काफ़ी दफ़ा एग्जाम में पूछे गए हैं नॉर्थ महाराष्ट्र यूनिवर्सिटी बच्चों के लिए, राइट। एंड फाइनली अपने को एससीआर के बारे में भी पढ़ना है, that is silicon controlled rectifier. इसका डायग्राम है, इसके गेट्स के डायग्राम है, लॉजिक गेट्स होते हैं, not, or, and, nor, XOR, XNOR, ये सब कुछ। तो इसके बारे में सब कुछ के बारे में अपने को पढ़ना है। तो ये सब कुछ आपको अपने चैनल पे ज़रूर दिखेगा, सारे लेक्चर्स मिलेंगे। सिर्फ यार थोड़ा पेशेंस बना के रखिए, मेरी पूरी टीम काम कर रही है सिर्फ आपके लिए। एंड उनको सिर्फ एक ही चाहिए जनाब, आपका लाइक और आपका एक एक सब्सक्राइब, राइट। चलिए, तो ये complete syllabus MUMBAI UNIVERSITY, PUNE UNIVERSITY, NAGPUR UNIVERSITY, North Maharashtra University, चारों मेजर यूनिवर्सिटीज़ मैंने कवर कर दिए हैं। आपकी कोई और यूनिवर्सिटी रहेगी इनको छोड़ के तो मुझे बिल्कुल कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। और आपकी कुछ डिमांड रहेगी कि सर मैकेनिक्स के भी लेक्चर्स लीजिए, फिजिक्स केमिस्ट्री की भी लेक्चर्स लीजिए, ऐसा कुछ डिमांड रहेगा तो ज़रूर मुझे कमेंट बॉक्स में बताना, क्योंकि यार इसका फ़ायदा ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को होगा। मेरे तरफ से फिजिक्स केमिस्ट्री और मैकेनिक्स तो नहीं होगा, लेकिन मैं ज़रूर बेस्ट से बेस्ट प्रोफेसर आपके लिए अवेलेबल करूंगा, लेकिन मुझे चाहिए आपका यहाँ पे वोट, मुझे चाहिए कमेंट बॉक्स में आपका कमेंट कि जनाब आपको चाहिए क्या, राइट। तो ये सब कुछ था BEE के बारे में। कल से शुरू होगा अपना DC CIRCUITS का प्रवचन, DC CIRCUITS के सेशन, तो चैनल के साथ बने रहिए। मिलते हैं जल्द से जल्द, तब तक के लिए bye bye, take care and thank you very much guys.